हेलो बच्चों, आज हम देखने वाले हैं कक्षा छठी की मराठी पाठ तेरह मोठी आई। और इसमें हम देखने वाले हैं इसका प्रश्न उत्तर और प्रश्न उत्तर हम देखेंगे आपके Digest का, क्योंकि आपको Digest का ही क्वेश्चन आंसर चाहिए होता है, इसलिए यहाँ पे मैं आपको Digest का ही प्रोवाइड करवा रही हूँ। ओके, सो पहले ये देखिए कि आपको एग्ज़ाम में ये जो टफ वर्ड है मराठी में, जो कठिन शब्द है, ये भी पूछा जाता है, तो उसका अर्थ बताना बहुत ज़रूरी है। जैसे जिन्नस यानी वस्तु या पदार्थ यानी थिंग्स, ठीक है। जिन बच्चों को मराठी में दिक्कत है यहाँ पे वो देख सकते हैं, इंग्लिश में भी लिखा हुआ है। ज्वारी, जोंधला मतलब जोंधड़ा यानी ज्वारी, ज्वार, ठीक है, एक तरीके का ग्रेन है जो। रॉकेल यानी घासलेट, कैरोसिन जो होता है। कवठे मतलब एक फल का नाम है, ये वुड एप्पल है। सूत यानी थ्रेड जो धागा होता है। रेशम एक मखमली धागा, सिल्क, सिल्क को ही रेशम कहते हैं, यहाँ पे रेशम मराठी में लिखा है। कपाशी यानी कापूस यानी कि कॉटन। तूती यानी ये झाड़ का नाम है, नाम है मलबेरी। तूती यानी कि एक, अ, हम उसको बोलते हैं तूत, ठीक है, हिंदी में शायद उसे तूत बोलते हैं या शहतूत बोलते हैं, और मराठी में उसे तूती बोलते हैं, और ये इंग्लिश में मलबेरी। रुपए यानी कि चांदी, सिल्वर। कथिल यानी ये भी एक धातु है, टीन का, ठीक है, मेटल है। गिरणी यानी कारखाना, मिल। और यहाँ पे क्या लिखा है, गुंडिया यानी बटने, बटन्स। तुड़िया यानी लोखंड, अ, लोखंड का एक जो सलिया होता है, ठीक है, बीम। बिजागर यानी दारा साठी, ये क्या है, इसका मतलब क्या है, बिजागर यानी हिंज। चुनखड़ी यानी, अ, जो लाइमस्टोन होता है ना, चुन, चुना पत्थर, वो। कड़वा यानी कि ड्राई फॉडर, ठीक है, कड़वा। खान यानी माइन, जो खान होते ही है, जैसे कोयला की खान, सोने की खान, वो। फ्रेजेज एंड देयर मीनिंग्स, यहाँ पे फ्रेजेस दिए गए हैं और उसका मीनिंग क्या है वो भी दिया गया है। माया करने यानी प्रेम करने, means to love, to show affection. खाऊ पिऊ घालने यानी पोषण करने, to fondly feed, to nurture, मतलब कि पोषण करना किसी का। पोटाशी घेणे यानी कि, अ, प्रोटेक्ट करना किसी को, किसी की रक्षा करना। मायने जवळ। कमी समझने यानी कि हीन समझने, टू अंडर, अंडर एस्टिमेट, किसी को कम समझना। जीव धरणे यानी जीवंत रहने, टू ग्रो, टू फ्लरिश, ठीक है। उत्पन्न होने यानी निर्माण होना, टू प्रोड्यूस, टू यील्ड। प्रेम भाव बालगणे, बाळगणे मतलब कि प्रेम की भावना को, अ, मतलब कि शौकीन होना किसी चीज़ के लिए, बहुत प्रेम की भाव के लिए। अब यहाँ पे क्वेश्चंस देखते हैं, एक दो वाक्य में आपको उत्तर लिखना है। घर बांधण्यासाठी कोणकोणत्या वस्तू लागतात? घर बांधण्यासाठी दगड, माती, माती, विटा, लाकूड या वस्तू लागतात। तसेच तुळया, दारे, दारे खिडक्याच्या कड्या व बिजागरण्यासाठी लोख-, लोखंड लागते।
जमिनीच्या पोटात कोणकोणती खनिजे सा सापडतात? मतलब कि यहाँ पे बोला ज़मीन के पोटात यानी पेट में क्या क्या है? तो जमीन जमिनीच्या पोटात रॉकेल, चांदी, रुपे, तांबे, कथील, सोने, लोखंड व दगडी कोळसा ही खनिजे सापडतात. कारखान्यात धातूपासून कोणकोणत्या वस्तू तयार होतात? कारखान्यात धातूपासून लोखंडी खुर्च्या, पलंग, सुया, टाचण्या, चाकू, कात्र्या, गुंड्या, कावे काचेचे सामान, मोटारी, आगगाड्या, विमाने इत्यादी वस्तू तयार होतात. चुना कशापासून तयार करतात? जमिनीत चून चुनखडीचा खडक असतो, त्या खडकापासून चुना तयार करतात. नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेखी लेखिकेच्या मते मातृभूमीबद्दल प्रेमभाव का बाळगावा? मान माणसाला अन्न, वस्त्र, निवारा व लागणारी प्रत्येक वस्तू ही भूमीच देते. ती आपली पालनपोषण करणारी मोठी आई आहे. म्हणून लेखिकेच्या मते मातृभूमीबद्दल प्रेमभाव बाळगावा. मोठी आईसाठी पाठात वापरले गेलेले शब्द लिहा. तो यहाँ पे देखो क्या क्या है, माय भूमि, मातृभूमि, जमीन, माती, मोठी आई को यहाँ इस पाठ में ये ये हमने देखा है, मतलब क्या क्या यूज़ किया गया है मोठी आई के लिए, तो ये सारे शब्द यूज़ किए गए हैं। पुढील वस्तूपासून काय मिळतो, मतलब what do we get from these, इन चीज़ों से हमें क्या मिलता है। ऊसापासून से क्या मिलता है, साखर। कापसापासून क्या मिलता है, धागे यानी कि कपड़े। तुतीच्या झाडापासून इससे तो हमें रेशम मिलता है, रेशम। गाई म्हशीपासून दूध। तख्त भरा यानी देखो मनुष्याचे खाद्य क्या क्या है, मनुष्य मन, मनुष्य के खाने वाली चीज़ें क्या क्या की हैं। देखो गव्हाची पोळी, जोंधळ्याची भाकरी, तांदळाचा भात, भाजीपाला, दूध, दही, तूप, इतर अन्न, ठीक है, ये सारी चीज़ें खाते हैं। घर बांधण्याला उपयुक्त वस्तू, घर बांधने के लिए क्या क्या वस्तु जरूरी हैं, दगड, माती, विटा, चूना, लाकूड, लोखंड, ये सब। विभिन्न खनिज कौन कौन से, तो सोने, चांदी, तांबे, कथील, रूपे, लोखंड, दगड़ी, कोळसा। प्राण्याचे खाद्य ये क्या है जो प्राणी लोग खाते हैं, गवत, कडवा, फळे।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पाठात आलेल्या चार फळांची नावे लिहा। पाठ में आए चार फलों के नाम लिखना है। केळी, पेरू, आंबे, द्राक्षे। मोठ्या आईपासून प्राप्त होणाऱ्या गोष्टी लिहून आकृती पूर्ण करा। Complete the following figure by filling in the things we get from. ठीक है, तो देखते हैं। मोठी आई तो देखो खनिज, खनिजे, अन्न, घर, भांडी, कुंडी, रुको देखो अभी अभी क्लियर दिख रहा होगा। भांडी कुंडी, काचेचे सामान, मोटारी, कपड़े, लाकूड, खनिजे, अन्न, ये सारी चीज़ें हमें मिट्टी से मिलते हैं। मोठी आई यानी कि मातृभूमि, ये सारी चीज़ों से भी मिलता है। हमने पढ़ा अभी ऊपर में क्या क्या बोलते हैं मोठी आई को। पुढील पदार्थ कशापासून बनतात ते लिहा। तो देखो यहाँ पे जो पदार्थ है वो कैसे बनते हैं वो बताया गया है। वे देखो यहाँ पे फुटाने ये कैसे बनता है, चने से। साखर देखो किससे बनता है, ऊस का, ठीक है, ऊस का मतलब जो गन्ना होता है उससे बनता है साखर। फुटाणे किससे बनता है, चने से। मनुके किससे बनता है, द्राक्षे जो अंगूर रहता है। भाखरी ज्वारी बाजरी। चपाती गेहूं से बनता है। वेफर्स बटाटा, सॉस टोमेटो से। शरबत कैसे बनता है, मौसम्बी, संतरे इत्यादि फळे। चिक्की ये गुड़ शेंगदाणे इससे बनता है ना, गुड़ शेंगदाना से चिक्की बनता है ना, कितना अच्छा लगता है खाने में। तो लोखंडी वस्तू तुळया, खुर्च्या, पलंग। काचेच्या वस्तू, कांच के वस्तु जो है ग्लास, बाटली, मग। लाकडी वस्तू खुर्ची, टेबल, खांब। मातीच्या वस्तू मडके, गडू। अब यहाँ पे देखो एक्टिविटी दी गई है। तुम्ही खात असलेल्या अन्नपदार्थातील कोणकोणत्या वस्तू जमिनीकडून मिळतात त्यांची यादी बनवा। तो देखो यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन क्या है, शेतात पीक यावे म्हणून शेतकरी कोणकोणती कामे करतो त्या काम कामांची यादी करा। मुद्दे देखो यहाँ पे दिए गए हैं, ये आपको ये मुद्दे दिए गए हैं, इस पे आपको क्या करना है, आपको लिखना है। यहाँ पे भी मुद्दे दिए गए हैं, इस पे भी आपको लिखना है। तो ये सब आपका प्रोजेक्ट है जो आपको स्कूल में बताया जाएगा, ठीक है। सो कोई डाउट रहे कमेंट सेक्शन में पूछिए। चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और उसमें से तीन ऑप्शन आएगा। जब बेल आइकन प्रेस करोगे तो पहला ऑप्शन रहता है ऑल का, ऑल पे क्लिक करना। उससे क्या होगा, जब भी न्यू वीडियो अपलोड करूँगी तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा, ठीक है। अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कर दीजिए, उनको भी हेल्प मिल जाएगी।